The prologue to the Canterbury Tales by Geoffrey Chaucer में आज हम thesailor और theDoctorofphysic के दो कैरेक्टर्स रीड करेंगे। इसमें सबसे पहले हम general introduction to the characters ये देखेंगे, उसके बाद हम easy translation from interlinear text करेंगे। तो आए सबसे पहले thesailor के कैरेक्टर को रीड करते हैं। जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स में he is also called The Shipman, उसे शिपमैन के नाम से भी याद किया जाता है। He lives in some far western country, और उसके मुल्क का नाम जो हमें geoffreychaucer ने बताया है वो डा, वो डॉट मैथ है। He is expert in horse riding. Horse riding के तमाम जो उसके जो राज हैं वो अच्छी तरह जानता है, कौन से हॉर्स को किस तरह से चलाना है, किस तरह के की जो क्लॉथिंग है उसमें किस तरह से हॉर्स को चलाना है। He steals wine from the chapman. उसका जो साथी उसके साथ सेल कर रहा है, कर रहा होता है, उसकी वाइन भी वो चोरी करके पी जाता है। He hates the losers. अगर उसके कोई फ्रेंड्स किसी मुकाबले में हिस्सा लें और वो हार जाएं तो वो उनसे नफ़रत का इजहार करता है। He has faced many storms. उसने अपनी ज़िंदगी में कई स्टॉर्म्स का सामना किया है। The name of his boat is Maudelayne. उसकी जो बोट है जिसमें वो सफ़र करता है उसका नाम मॉडलिन है। अब हम thesailor या The Shipman की इंटरलीनियर इजी ट्रांसलेशन करते हैं। The shipman, a shipman was there dwelling far in the west. In pilgrims के साथ एक शिपमैन या एक जहाज़ रस जहाज़ रां, एक मलाह सफ़र कर रहा था जो मगरिब के दूर के किसी मुल्क का रहने वाला था। For all I know he was from Dortmouth. उसके, उसका जो कंट्री है उसके बारे में geoffreychaucer कहते हैं कि उनके, उसके बारे में मैं जानता हूँ कि उसका नाम डॉरमोथ था। He rode upon a cart horse in so far as he knew how. और वो बताता है कि वो एक बड़ी किस्म का जो घोड़ा है रॉन्सी यानी कि उस पर सवारी करता था और ये भी जानता था कि कहाँ तक उसने सफ़र करना, यानी जिस जिस इलाके के बारे में उसे मालूम था वो वहाँ पे इस घोड़े पे, इस हॉर्स पे सफ़र करता था।
In a gown of woollen cloth that reached to the knee, यानी as he know as he knew how, कि वो अच्छी तरह जानता था कि अगर उसने वूलन क्लॉथ का एक गाउन पहना हुआ है जो कि उसके घुटनों तक जा रहा है, अगर इतना बड़ा गाउन भी वो पहन लेता था तो तब भी वो अपने हॉर्स पे बैठ सकता था और इस चीज़ का भी वो एक्सपर्ट था कि इस हालत में उसे हॉर्स को किस तरह से चलाना है, किस तरह से दौड़ाना है। He had a dagger hanging on a cord उसके पास एक रस्सी थी जिस पर एक डैगर, एक छुरा लटका हुआ था। About his neck down under his arm उसकी नेक के पास उसके हाथ के नीचे था वो। The hot summer had made his hue all brown और जो हॉट समर है, सख्त गर्मी की वजह से, <clears throat> तपते मौसम की वजह से उसका जो उसका जो स्किन कलर है, वो ब्राउन कलर का हो चुका था। And certainly he was a boon champion और वो यकीनन एक अच्छा आदमी था, एक वो कामयाब ताजिर था। He had drawn very many a draught of wine और उसने क्या करता था कि while coming from Bordeaux while the merchant slept जब उसका जब उसका जो साथी था, जब उसका चैपमैन उसका साथी मर्चेंट सो रहा होता था तो वो खामोशी से उसकी वाइन निकालता और उसमें से एक एक घूंट करके पीता रहता। He had no concern of a scrupulous conscience और उसे अच्छे ज़मीर की कोई परवाह नहीं थी। उसके ज़हन में कोई ऐसी सोच नहीं थी कि अगर वो किसी के, किसी की वाइन या कोई चीज़ चोरी कर लेगा तो ये एक बुरा काम है, ऐसी कोई सोच उसके जहन में नहीं थी। If he fought and had the upper hand अगर उसकी कभी, अगर उसकी उसकी कभी किसी के साथ लड़ाई हो जाती, झगड़ा हो जाता या उसकी फ़ाइट हो जाती और वो उसमें जीत जाता तो वो क्या करता था? He sent them home by water to every land यानी जो हार जाता उसे उठा के वो समंदर में फेंक देता था और कहता था कि आप घर जाना है तो फिर समंदर के ज़रिए जाओ अदरवाइज़ डूब जाओ। But of a skill to reckon well his tides यानी अपनी स्किल जिसको उसने समंदर में फेंक दिया है, अब उस पर डिपेंड करता है कि अपनी स्किल्स यूज़ करके उसमें से निकल जाए। His currents and his perils near at hand और वो हमेशा जहाँ तक उसकी महारत का ताल्लुक था, इसमें एक वो फसल की बात कर रहा है। Actually his harbours and positions of his moon, his navigation, और वो अपने इस काम में इतना स्किलफुल था कि उसे अच्छी तरह मालूम था कि चाँद की कौन सी डेट को मैंने किस तरफ सफ़र करना है और किस तरह से सफ़र करना है। There was none other such from Hull to Cartagena, यानी स्पेन का एक इलाका है, उस इलाके से जिस जगह पे वो खड़ा था वहाँ तक कोई उसके जैसा समझदार ऐसा आदमी नहीं था जो अपना शिप लेके समंदर में जा सकता। He was bold and prudent in his undertakings, और वो जो फैसला कर लेता था उसमें वो बोल्ड होता था और अपने फैसले पे कायम रहता था। His beard had been shaken by many a tempest, उसने बहुत सारे तूफ़ानों का मुकाबला इस तरह से किया था कि उसकी दाढ़ी तक हिल गई थी, यानी बहुत बड़े बड़े तूफ़ानों का वो मुकाबला करके यहाँ तक पहुँचा था। He knew all the harbours how they were, और वो अच्छी तरह जानता था कि कौन से हार्बर्स जो हैं वो दुनिया में मौजूद हैं, वो कैसे हैं, वहाँ पे किस तरह से पहुँचा जाता है। From Gotland to the Cape of Finisterre and every inlet in Brittany and Spain. His ship was called Maudlin. इन तमाम एरियाज़ में जितने भी हार्बर्स थे, बंदरगाहें थीं, उसे उनके बारे में मुकम्मल इल्म था, उन तक किस तरह से पहुंचा जाता है वो ये भी जानता था। और उसकी जो शिप थी जो वो चलाता था उसका नाम मॉडलिन था। नेक्स्ट हमारा character the doctor of physic, very important character. General characteristics में he has based his medicine on astrology. उसकी मेडिसिन जो है वो रीज़न या रिसर्च की बजाय एस्ट्रोलॉजी पे बेस है। यहाँ पे geoffreychaucer का मॉकिंग जो स्टाइल है वो हमें नज़र आता है। He keeps his patients waiting for the best moment as per astrology, यानी वो अपने पेशेंट्स को बिठाए रखता और उन्हें कहता कि अभी स्टार्स मूव कर रहे हैं, एक मोमेंट आएगी जब आपका इलाज, आपके जो डिजीज़ है उसका इलाज शुरू किया किया जाएगा। He has knowledge about every disease, और दुनिया में पैदा होने वाली हर बीमारी के बारे में उसके पास नॉलेज है। He has based his treatment on four humours, जो फोर ह्यूमर्स वाली ट्रीटमेंट यानी @classical जो ग्रीक्स की जो ट्रीटमेंट थी उस पर उसने अपनी जो ट्रीटमेंट है उसको बेस किया हुआ था। He makes money from specific chemist who prepare formula for his patients.
और वो अपने पेशेंट्स के इलाज के लिए अपना फार्मूला जो है वो स्पेसिफिक केमिस्ट के पास भेजता था और इस तरह वो आपस में ट्रेड करते थे। He has knowledge of all great physicians और दुनिया में जितने भी ग्रेट फिजिशियंस गुज़रे हैं, चाहे वो जिस इरा के भी थे, उन सब के बारे में उसको अच्छी तरह नॉलेज थी। वो उनको जानता था कि वो कौन से हैं और कहाँ कहाँ पे और उन्होंने कौन कौन सी रिसर्च की है, उनके जो फार्मूला थे वो भी डॉक्टर फिज़िक को पता थे। He loves gold, उसे सोने से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी और उसकी एक ये वजह ये भी बताई गई है क्योंकि वो अपने अपनी जो मेडिसन थी उसके अंदर भी वो गोल्ड को यूज़ करता था। अब हम इंटरलीनियर ट्रांसलेशन देखते हैं। With us there was a doctor of medicine, वहाँ हमारे साथ एक बहुत बड़ा, एक बहुत मशहूर डॉक्टर ऑफ मेडिसिन भी था। In all this world there was no one like him, और पूरी दुनिया में मेरे ख्याल में उसके जैसा कोई भी डॉक्टर नहीं था। To speak of medicine and surgery, जहाँ तक मेडिसिन और सर्जरी की बात है, for he was instructed in astronomy, कि उसने अपनी मेडिसिन और सर्जरी की बेस एस्ट्रोनॉमी पर रखी हुई थी। He took care of his patient very many times in astrological suitable hours by use of his natural science. उसके पास नेचुरल साइंस थी, वो जड़ी बूटियों के ज़रिए, प्लांट्स के ज़रिए, हर्ब्स के ज़रिए अपने पेशेंट्स का इलाज करता था। लेकिन उसका स्टार्ट जो था वो एक स्पेसिफिक आवर पे होता था, जो बेस था एस्ट्रोलॉजिकल मूवमेंट्स जो थी, जो जैसे मून है या स्टार्स हैं, इनकी मूवमेंट के हिसाब से वो अपने अपना जो इलाज था उसे उसे स्टार्ट करता था। He well knew how to calculate the planetary position, और उसके पास ये भी नॉलेज थी कि कौन सा प्लेनेट कहाँ पे पहुँचेगा तो मैंने इलाज शुरू करना है। Of his astronomical talismans of his patients, क्योंकि उसके पास तिलिस्मी फार्मूले थे जो उसने अपने पेशेंट्स के लिए रखे हुए थे। He knew the cause of every malady, दुनिया में जितनी भी बीमारियाँ थीं उनकी वजह उसे मालूम होती थी। Were it of hot or cold or moist or dry elements, इन चार ह्यूमर्स यानी गर्मी, सर्दी या मॉइस्ट या ड्राइनेस, इनमें से जिसकी भी जिसकी वजह से भी वो बनती थी, उसे मालूम होता था कि ये बीमारी क्यों पैदा हुई है और इसका इलाज किस तरह से करना है। And where they were engendered and by what bodily fluid, और ये भी जानता था कि ये एक्चुअली पैदा कहाँ पे हुए हैं, बॉडी के अंदर कौन सी बॉडी के अंदर कौन सा पार्ट है जिसकी वजह से ये ये जो बीमारी ये पैदा हुई है और इसका इलाज किस तरह से होगा। He was a truly perfect practitioner, और वो वाकई में एक बहुत ही परफेक्ट डॉक्टर था।
The cause known and the source of his patient's harm, वो उसे क्योंकि कॉज का भी पता होता था, उसे बीमारी की सोर्स का भी पता होता था और उसे अपने पेशेंट को होने वाले नुकसान का भी पता होता था। Straightway he gave the sick man his remedy. तो जैसे ही कोई सिक मैन उसे अपनी बीमारी बताता, वो मेडिसिन उठाता, उसके हाथ में दे देता। He had his apothecaries all ready to send him drugs and his electuaries. और उसके जो केमिस्ट थे जो उसकी मेडिसिन तैयार करते थे, वो भी उसकी मेडिसिन को अच्छी तरह जानते थे। वो एनी टाइम अपनी ड्रग्स जो हैं उनकी तरफ भेजता था ताकि वो तैयार करके उसे वापस भेजें। For each of them made the other to profit, और इस तरह से वो एक दूसरे को प्रॉफिट देते थे। Doctor of Physic जो है वो उनको अपनी मेडिसिन भेजने का प्रॉफिट लेता था और वो Doctor of Physic के लिए मेडिसिन तैयार करने का प्रॉफिट लेते थे। Their friendship was not recently begun, और उनकी ये दोस्ती रिसेंट भी नहीं थी, बड़े अरसे से वो ये काम चला रहे थे। He well knew the old Aesculapius. अब ये मुख्तलिफ जो classical हकीम और classical जो डॉक्टर्स of Physic गुजरे हैं उनके फार्मूलाज का जिक्र हो रहा है कि उनके फार्मूलाज को ये अच्छी तरह जानता था, उनकी हिस्ट्री जानता था। And Dioscorides and also Rufus, and Dioscorides and also Rufus, old Hippocrates, Haly and Galen, Serapion, Razi, Avicenna, Averroes, John and John the Damascene and Constantine, Bernard and Gadesden and Gilbertus, इन सब के बारे में वो अच्छी तरह जानता था, उसने इनकी नॉलेज उसके पास थी। He was moderate in his diet. जहाँ तक उसकी खुराक का जिक्र है वो बहुत ही सादा थी। For it was of no excess, उसमें किसी चीज़ की एक्सेस नहीं होती थी। But greatly nourishing and digestible, और वो हमेशा ऐसी होती थी कि उससे उसे कुछ ना कुछ उसकी बॉडी को बेहतर ही मिलता था, उसकी बॉडी उससे नरिश होती थी और वो खुराक फौरी तौर पे जज़ब हो जाती थी। His study was but little on Bible, लेकिन अगर रिलीजन की बात की जाए तो बाइबल की स्टडी तो उसके पास बिल्कुल थोड़ी सी थी। He was clad all in red and blue, और उसका लिबास क्या था कि उसने रेड और ब्लू कलर का अपना लिबास पहना हुआ था। Lined with taffeta and with silk, जिसके ऊपर सिल्क के कीमती धागे की बारीक लाइनें बनी हुई थीं। And yet he was moderate and spending, और फिर भी वो खर्च करने में बहुत ज़्यादा मॉडरेट था, सोच समझ के पैसा लगाता था।
He kept what he earned in times of plague. जब ताउन फैला, ब्लैक डेथ की बात हो रही है, तो उसने बहुत ज़्यादा पैसा कमाया जो उसने बचा के रखा हुआ था। Since in medicine gold is a restorative for the heart. और उसकी सोच ये थी, वो लोगों को ये बताता था कि मैंने गोल्ड क्यों बचा के रखा हुआ है, क्योंकि गोल्ड दिल को ताकत देता है और मैं गोल्ड अपनी मेडिसिन में यूज़ करता हूँ, इसलिए मैंने प्लेग के दौरान जो गोल्ड कमाया वो बचा के रखा हुआ है। Therefore he loved gold in particular, क्योंकि गोल्ड जो है वो मेडिसिन में यूज़ होता था, इसलिए वो गोल्ड से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता था। ये हमारी आज की स्टडी थी।